Press the bell icon of the Epaathshaala channel and never miss another update. Hey there, this is your Vijay here और बहुत बहुत स्वागत है आपका Epaathshaala के चैनल पे और आप देख रहे हैं हमारा Epaathshaala का चैनल। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि हम सभी लोग ट्वेल्थ क्लास की पॉलिटिकल साइंस कर रहे हैं। चैप्टर सेकंड है The_end of bipolarity, दो ध्रुवता का अंत। कोल्ड वॉर और सेकंड चैप्टर लगभग एक जैसे ही हैं, इसका एक दूसरे चैप्टर से लिंक है, तो ज़रूर पहला चैप्टर ज़रूर देखिएगा, जभी आप दूसरे चैप्टर के काफ़ी चीज़ों को अच्छी तरीके से समझ पाएंगे। तो दोस्तों आज हम देखने की कोशिश करेंगे सेकंड चैप्टर के अंदर जो सेकंड वर्ल्ड था, यानी कि जो यूएसएसआर था, यानी कि जो सोवियत संघ था, उसके विघटन के कारण क्या थे, यानी कि क्यों ख़त्म हुआ ये और इसके परिणाम क्या हुए, वो हम समझेंगे। दूसरा हम ये समझेंगे कि अगर कम्युनिस्ट शासन यानी कि सेकंड वर्ल्ड जो है अगर वो ख़त्म हो गया तो दुनिया के दूसरे हिस्से पे इसका क्या प्रभाव पड़ा, यानी कि अगर वो कोलैप्स हो गया, पतन हो गया उसका, तो पूरी तरीके से वर्ल्ड के दूसरे हिस्से पे क्या इसका इफेक्ट पड़ रहा है। एंड then क्योंकि हम अब ये चैप्टर पढ़ रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है हमें ये भी जानने की कोशिश करनी पड़ेगी कि भारत का इसके साथ संबंध कैसा है या भारत अपने आप को इससे कैसे रिलेट कर पा रहा है। तो पूरी तरीके से हम ये जानने की कोशिश करेंगे सेकंड वर्ल्ड के बारे में। सबसे पहले तो दोस्तों हम जानेंगे इसके अंदर रशियन रेवोल्यूशन से रिलेटेड। रशिया का जो आंदोलन था दोस्तों उस समय पे सबसे पहले तो समानता के बेस्ड पे था, क्योंकि वहाँ पे मध्यम वर्ग और उसके बाद नोबैलिटीज़ एंड क्लर्जीज ये सब दोस्तों अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड थे। दूसरा, क्योंकि वहाँ पे राजा का शासन था दोस्तों, यहाँ पे जार निकोलस सेकंड जो है राजा था वहाँ पर, और वो पूरी तरीके से जनता का एक्सप्लोटेशन करता था, जनता का, जनता को शोषित करता था। दैट इज़ वाई यहाँ पे ये क्रांति हुई। तो इनका मेन मकसद क्या था दोस्तों? इनका मेन मकसद था सोवियत, सोशलिस्ट रिपब्लिक एस्टैब्लिश करना, यानी कि समाजवादी गणराज्य बनाना, यानी कि ऐसा गणराज्य बनाना जिसमें दोस्तों जनता के द्वारा ही सारे फैसले होते हो, ऐसा गणराज्य बनाना जिसमें क्या कहते हैं वहाँ की पार्लियामेंट जो होती है वहाँ के इलेक्टेड लोगों के द्वारा चले, ना कि सीनेट्स स्पेशली राजा के द्वारा काम करे। तो ये शुरुआती समय में रशियन रेवोल्यूशन का जो गठन था इसी के बेस पे होने की कोशिश करी गई थी और इसी वजह से रशियन रेवोल्यूशन हुआ था। तो यहाँ पे फिर एक सामाजिक परिवर्तन आया, व्लादिमीर लेनिन आए दोस्तों और उन्होंने यूरोप के अंदर समाजवाद की स्थापना स्थापित करने की कोशिश करी। तो समाजवाद का मेन मकसद क्या था? निजी संपत्ति का खिलाफ होना, यानी कि प्रॉपर्टी का बहुत बड़ा हिस्सा रशिया के अंदर उस समय पे बड़े-बड़े पूंजीपतियों के हाथों में होता था और वो सिर्फ और सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए इसका इस्तेमाल करते थे, नॉर्मल जो जनता थी उसके लिए इसका इस्तेमाल होता ही नहीं था। तो, तो इसीलिए यहाँ पे निजी पूंजीपतियों का जो विरोध हो रहा था वो इसीलिए ही विरोध हो रहा था कि जो गरीब है बेचारे सिर्फ और सिर्फ काम करते थे और उनकी काम करने की स्थिति में भी कोई सुधार नहीं था।
यानी कि अमीर वर्ग और अमीर होता जाता था और गरीब वर्ग और गरीब हो रहा था। तो दैट इज़ वाई उस समय पे रशियन रेवोल्यूशन पे तीन तरीके के लोग थे, जिसे आप कंजर्वेटिव बोलते हैं, लिबरल्स बोलते हैं और रेडिकल बोलते हैं। आप इन्हें उदारवादी बोल सकते हैं, कट्टरपंथी बोल सकते हैं और परंपरावादी बोल सकते हैं। तो लिबरल्स की सोच अलग थी, रेडिकल की सोच अलग थी और कंजर्वेटिव की सोच अलग थी। कंजर्वेटिव का दोस्तों सिर्फ ये मानना था कि रशिया रशियन रेवोल्यूशन के तहत बदलाव तो आए, पर वो स्लोली स्लोली बदलाव चाहते थे और स्लोली स्लोली बदलाव किसी भी क्रांति के लिए बहुत बेटर होता है। इसीलिए फाइनली क्या करा गया, थिंकर्स, उस समय थिंकर्स ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाया था रशिया रेवोल्यूशन के अंदर। तो ये थोड़ा सा इसका हिस्ट्रिकल बैकग्राउंड है जो मैं आपको इस चैप्टर में बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो कार्ल मार्क्स ने पूरी तरीके से अपनी थ्योरी दी। उन्होंने थ्योरी में ये कहा कि भैया हमें सिर्फ और सिर्फ यही करना चाहिए कि जो पूंजीपति वर्ग है ना, उसके शोषण से मुक्त होने के लिए हमें समाजवादी समाज की स्थापना करनी पड़ेगी और संपत्ति जो है सार्वजनिक रूप से नियंत्रित होनी चाहिए, यानी कि ऐसी पार्लियामेंट होना चाहिए, ऐसी राजा होनी चाहिए जो संपत्ति का सारा मालिकाना हक रख ले और जनता में उसे इक्वली डिवाइड करने की कोशिश करे या ज़मीन का हिस्सा जनता के वेलफेयर के लिए काम में आए। तो रशियन रेवोल्यूशन में मेन मकसद था कि एब्सोल्यूट मोनार्की से हटा के उसे रेवोल्यूशन में कन्वर्ट करा जाए और यहाँ पे ज़ार निकोलस की फैमिली को हटाकर यहाँ पर पूरी तरीके से शासन जो है जनता का लाया जाए। तो यहाँ पर 1914 के बाद यहाँ पे क्रांति होती है और फाइनली 1914 के बाद यहाँ पर सोवियत प्रणाली जो है, सोवियत संघ जो है, उसकी स्टैब्लिशमेंट हो जाती है। तो यहाँ पर जब 1914 के अंदर रूसी साम्राज्य था दोस्तों, जितनी भी कंट्री आपको दिखाई दे रही है सारी कंट्री आपस में एक साथ आई और एक साथ आने के बाद इन्होंने यूएसएसआर की स्थापना करी। यहाँ पर ज़्यादातर धर्म रहने वाले ईसाई धर्म थे, वहाँ पे रूढ़िवादी ईसाई धर्म जो है वो रहते थे। तो ये इसका हिस्ट्रिकल बैकग्राउंड है। एंड देन अब आगे हम चलते हैं दोस्तों। Finally Union of Soviet Socialist Republic बना, यानी कि सोवियत संघ समाजवादी गणराज्य बनाया। ये गणराज्य की स्थापना 1922 में हुई थी और व्लादिमीर लेनिन दोस्तों यहाँ पर इसके फाउंडर थे। तो 30 दिसंबर आपको दिखाई दे रहा 1992 के अंदर इसकी स्थापना हुई थी। और ये जब यूएसएसआर की क्रांति खत्म हुई थी, जब रशिया ने अपना इस्तीफा दे दिया था, आप देख सकते हैं 1991 के अंदर ये खत्म हो गया था। ऑफिशियल लैंग्वेज रशियन थी और उस समय पर रूबल जो थी इनकी करेंसी थी। तो यहाँ पर पूरी तरीके से पूंजीवादी वर्ग का विरोध करा गया, जिनके पास ज़मीनों का ज़्यादा हिस्सा होता था, उनसे ज़मीनें छीनी गई और ज़मीनें छीनने के बाद उन ज़मीनों का सोशल तरीके से इस्तेमाल करा गया। तो यहाँ पर बाद में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना हुई और यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ दोस्तों एक ही पार्टी थी, विपक्ष पार्टी कोई थी नहीं, विपक्ष को कोई अनुमति नहीं दी गई थी। ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात है। अच्छा, जहाँ पर दोस्तों सिंगल पार्टी सिस्टम होता है वहाँ पे प्लान्ड और कंट्रोल इकोनॉमिक ज़्यादातर देखी जाती है। तो आप ये देख सकते हैं व्लादिमीर लेनिन, इन्होंने उस समय बहुत ही मुश्किलों का दौर झेला और फाइनली सोवियत समाजवादी गणराज्य की स्थापना कर पाए। और इन्होंने ही बताया कि कैसे हमें महामंदी के दौर से गुजरते हुए अपनी अर्थव्यवस्था को एक प्लान्ड तरीके से आगे लेके जाना है। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि सोवियत प्रणाली की कुछ विशेषताएं भी थी। इसकी सबसे अच्छी बात ये थी कि इनका जो संचार का सिस्टम था ना, यानी कि जो इनका कम्युनिकेशन नेटवर्क था दोस्तों, वो बहुत ही अच्छे किस्म का था। इनके पास ऊर्जा के बहुत अच्छे संसाधन भी थे, तो इनके पास मैं बोल सकता हूँ इनके पास अच्छा उद्योग था। और यहाँ पे सबसे अच्छी बात, शुरुआती समय में जब ये आ, सोवियत प्रणाली आई थी तो यहाँ पे सभी के लिए लिविंग स्टैंडर्ड जो था, मिनिमम लिविंग स्टैंडर्ड तो था ही सभी के लिए। यहाँ पे आप बोल सकते हैं कि इनका खुद का सकल घरेलू उत्पाद इतना ज़्यादा था कि इनकी कंट्री के अंदर पिन बनाने से लेके कार के हर पार्ट तक सोवियत संघ के अंदर मिल जाता था। इनके पास वस्तुओं की गुणवत्ता भी बहुत अच्छी थी, बेसिक नेसेसरी चीज़ सभी के लिए थी, चाहे वो किसी भी प्रकार की चीज़ें हो सकती है। तो यहाँ पर दूसरा ये कि यहाँ पे कोई बेरोजगारी उस समय पे नहीं थी। तो फाइनली यहाँ पर अगर अवगुण की बात करें, यानी कि डीमेरिट्स की बात करें दोस्तों, यहाँ पे सोवियत प्रणाली के एक कारण नहीं थे उनके ख़त्म होने के, बहुत सारे रीज़न बताए जा सकते हैं, जिनमें से सिलेक्टेड कुछ मैंने इसमें लिखे हुए हैं। वो सत्तावादी थे। सत्तावादी मतलब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक व्यक्ति का शासनकाल कितने कितने लंबे समय तक होता था। किताबों के अंदर बहुत से इमेज दिखा रखी है, उनमें ये दिखाने की कोशिश करी कैसे ये लोग चुटकुलों के माध्यम से, कार्टून के माध्यम से अपना जो प्रोटेस्ट था वो दिखाने की कोशिश करते हैं। दूसरा मैं बोल सकता हूँ वो अनअकाउंटेबल थी। अनअकाउंटेबल का मतलब यहाँ पे जनता के प्रति इन शासकों को जवाबदेही होना चाहिए, अकाउंटेबल होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे एक दल का नेता किसी के प्रति जवाबदेही नहीं होता था। जनता अपनी संस्कृति और जो बाकी के मामले होती थी उन सब के लिए कहीं ना कहीं वो सरकार से बोल नहीं पाती थी, जो कहीं ना कहीं सोवियत संघ के गिरने का एकमात्र कारण हो सकता है। अब यहाँ पे दूसरा एक और कारण बोला जाता है शासन प्रबंधन, यानी कि अगर शासन प्रबंधन की बात करी जाए तो शासन प्रबंधन जो थे वो लोगों के लिविंग स्टैंडर्ड को इंक्रीज़ करने का फोकस नहीं करते थे, क्योंकि कोल्ड वॉर चल रहा था, इसलिए हथियारों की होड़ में सोवियत संघ जो है सिर्फ और सिर्फ अमेरिका को टक्कर देने के लिए अपने आप को आगे निकालने की कोशिश कर रहा था। अब ये चीज़ें इसलिए हो रही थी क्योंकि सिंगल पार्टी सिस्टम था सोवियत प्रणाली के अंदर, सोवियत संघ के अंदर, और इसी वजह से इनका विरोध कोई कर नहीं पाता था। धीरे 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 सिर्फ और सिर्फ इनका काम टेक्नोलॉजी को इम्प्रूव करने का और उसके बाद परमाणु हथियारों को बनाने का था। तो इसीलिए हम बोल सकते हैं कि ये चीज़ गलत थी इन कंट्री के अंदर। और यहाँ पर पूरी तरीके से जो रूस है दोस्तों वो सिर्फ और सिर्फ अपना डोमिनेंट पूरी कंट्री के ऊपर करने की कोशिश करता था। तो ये कहीं ना कहीं बहुत सटीक कारण हो सकते हैं यूएसएसआर के गिरने के। लेकिन मिखाइल गोर्बाचेव की जो नीतियाँ थी, जो लगभग लास्ट हम बोल सकते हैं राष्ट्रपति थे वो, और उन्होंने कुछ बदलाव करने की कोशिश करी, लेकिन फिर भी जो सोवियत संघ है दोस्तों वो नहीं टिक पाया। तो ये डीमेरिट्स में आ सकते हैं दोस्तों। उन्नीस सौ पचासी के दशक में दोस्तों मिखाइल गोर्बाचेव सोवियत संघ के कम्युनिस्ट पार्टी के लीडर यानी कि महासचिव बोल लीजिए, यानी कि जनरल सेक्रेटरी बोल लीजिए, यानी कि वो उस समय पर राष्ट्रपति जैसी पोस्ट ही होती थी। अब क्योंकि मिखाइल गोर्बाचेव को ऐसा लगता था कि इनसे पहले जितने भी लीडर्स आए थे उन्होंने लोगों को फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं दी थी, लोग उनके खिलाफ सरकार के खिलाफ कुछ नहीं बोलते थे, तो इसीलिए मिखाइल गोर्बाचेव ने सोचा कि व्यवस्था में थोड़े बहुत सुधार लाए जाए। तो इसीलिए उन्होंने व्यवस्था में सुधार करने की मांग करी। जैसे वो चाहते थे कि पश्चिमी लोकतंत्र जैसी व्यवस्था हमारी कंट्री के अंदर आए, और इस तरीके से सोवियत संघ में सुधार की उन्होंने कोशिश करने का फैसला ले लिया। अब दोस्तों क्योंकि बहुत सी जर्म क्योंकि रशिया जो यूएसएसआर है दोस्तों वो बहुत बड़े इलाकों तक फैला हुआ है, तो इसीलिए रेस्ट ऑफ द पार्ट बहुत से ऐसे इलाके थे जहाँ पे रशिया और जहाँ पे रशिया है उसके बाद यूएसएसआर है, वहाँ पे इनका विरोध चलता ही रहता था, क्योंकि पार्टी जो है सही तरीके से काम नहीं करती थी। सो दैट इज़ वाई इन्होंने थोड़ा बहुत इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश करी। अब ये पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है मिखाइल गोर्बाचेव की नीतियाँ। उन्नीस सौ पचासी के दशक में मिखाइल गोर्बाचेव कौन थे ये आपको मैंने पहले ही बता दिया। उन्नीस सौ पचासी में आते ही उन्होंने सबसे पहले दो फैसले लेने की कोशिश करी, जिसे आप बोलते हैं पेरेस्ट्रोक्रात, यानी कि पेरेस्ट्रोक्रात बोलते हैं इसे, और रशियन वर्ड है, माफ़ी चाहूँगा अगर मैं इसे नहीं पढ़ पा रहा हूँ। तो इसका मेन मकसद था राजनीतिक और आर्थिक व्यवस्था को पुनर्गठन करना, रिस्टैब्लिश करना। दूसरा है ग्लास्तोनेत, ग्लास्तोनोस्त, इसमें पूरी तरीके से बोला गया था खुलापन और पारदर्शिता के लिए, तो यानी कि ओपननेस रहेगा सरकार के बीच में और लोगों के बीच में ट्रांसपेरेंसी रहेगी, यानी कि अब लोगों को कहीं ना कहीं अधिकार होगा ओपननेस की, यानी कि सरकार के खिलाफ वो प्रोटेस्ट कर सकती है। और वैसे भी क्योंकि सरकार के खिलाफ यूएसएसआर के बहुत से इलाकों के अंदर प्रोटेस्ट चल रहा था, लेकिन वो खुल के नहीं आ पा रहा था, यानी कि इससे पहले जो इनके लीडर्स थे यूएसएसआर के अंदर मिखाइल गोर्बाचेव से पहले, वो काफ़ी स्ट्रिक्ट पॉलिसीज़ अपनाते थे और अपनी जनता को कभी भी प्रोटेस्ट करने के लिए उत्साहने की कोशिश नहीं करते थे, और वो मिलिट्री बेसिस पे उन पे कहीं ना कहीं अटैक करवाते थे, इसलिए जनता भी परेशान रहती थी। तो वो तो हमने कारण देख लिया कि वो क्यों ख़त्म हुए थे। उन्नीस सौ पचासी के दशक में इन्होंने सोचा कि शायद से कुछ बदलाव किए जा सकते हैं, लेकिन ये दो बदलाव जो बहुत इंपॉर्टेंट है इनकी लाइफ के और इस चैप्टर के लिए और आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़रूरी है कि ये दो व्यवस्थाएं जो है मिखाइल गोर्बाचेव लेके आए थे, लेकिन सही मायने में यहाँ पे वो कामयाब नहीं हुए। तो इसी वजह से क्या हुआ, उन्नीस सौ इक्यासी के अंदर तख्ता पलट हो गया। तख्ता पलट दोस्तों कैसे हुआ, कम्युनिस्ट पार्टी के बहुत से लीडर्स को ये लगना लग गया कि जो आ, जो कहीं ना कहीं मिखाइल गोर्बाचेव है वो लोकतंत्र की नीति को लेके आ रहे हैं, जो ज़रा सा सही नहीं हो सकता यूएसएसआर के अंदर, क्योंकि पूंजीवादी व्यवस्था तो आज तक कभी अपनाई नहीं गई थी। और अगर पूंजीवादी व्यवस्था नहीं अपनाई गई है तो कैसे मिखाइल गोर्बाचेव जो है उसको लेके आ रहे हैं, लोकतंत्र की नीति को लेके आ रहे हैं और वेस्टर्न कल्चर लेके आ रहे हैं। So that is why Boris Yeltsin आप देख सकते हैं उन्होंने साम्यवादी नियम जो होने चाहिए उसका फेवर करा और कहा कि साम्यवादी नियम रहने चाहिए। लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं उनके कहने की वजह से आप बोल सकते हैं कि येल्तसिन जो है वो राष्ट्रीय नायक के रूप में उभर रहे थे उस समय पे। मिखाइल गोर्बाचेव की बातों को सही तरीके से लोग नहीं मान रहे थे, क्योंकि यहाँ पे बोला ये गया था कि अगर मिखाइल गोर्बाचेव ये पॉलिसीज़ लेके आते हैं तो वो भी सेंट्रल कंट्रोल करेंगे और उसके बाद लोगों को थोड़ा बहुत ओपननेस दिया जाएगा। लेकिन सरकार इतने समय से काम कर रही है जो लोगों के लिविंग स्टैंडर्ड के लिए, मिनिमम लिविंग स्टैंडर्ड के लिए भी काम नहीं कर रही है। वो बस लोगों को दो ही इन बातों के तहत थोड़ा सा एक एक मैं कह सकता हूँ एजेंडा बता के बस अपनी पार्टी को विन करवाना चाहती है, जो सही मायने में गलत है। तो इसीलिए बोरिस येल्तसिन ने उस समय पे साम्यवादी विचारधारा का आ, मतलब फेवर करा और ये कहा कि जिस तरीके से मिखाइल गोर्बाचेव की पॉलिसीज़ आ रही है सरकार के लिए वो गलत है। और उधर दूसरे पक्ष में अगर हम देखें तो दोस्तों यूएसएसआर के बहुत से इलाके में प्रोटेस्ट भी चल रहा था और यहाँ पे खुद यूएसएसआर की जो खुद पार्टियाँ थी उनके अंदर अंदरूनी गृह कलेश भी चल रहे थे, यानी कि इंटरनल डिस्टर्बेंस भी था और एक्सटर्नल डिस्टर्बेंस भी था। एक्सटर्नल डिस्टर्बेंस लोगों का प्रोटेस्ट था और इंटरनल डिस्टर्बेंस में जो मिखाइल गोर्बाचेव पॉलिसीज़ लेके आ रहे थे वो कहीं ना कहीं उनकी पार्टी के खिलाफ थे। तो that is why Boris Yeltsin एक टारगेटेड बने और राष्ट्रीय नायक के रूप में उभरे। और यहाँ पे उनके कहने की वजह से 26 दिसंबर 1991 के दिन ऑफिशियल बेसिस पे यूएसएसआर ने डिक्लेयर कर दिया कि वो क्या कहते हैं अब यूएसएसआर नहीं रह गया। क्यों? क्योंकि येल्तसिन के नेतृत्व में रशिया है, यूक्रेन है, बेला बेलारूस है, इन सभी स्टेट्स ने बोल दिया कि वो पूरी तरीके से इंडिपेंडेंट हो जाएंगे। और यहाँ पे यूक्रेन और रशिया आपको दिखाई दे रहे हैं। तीन ऐसे स्टेट थे जो क्षेत्रफल में बहुत बड़े थे और उन्होंने कहा कि अब हम इंडिपेंडेंट स्टेट बनना चाहते हैं। सो दैट इज़ वाई यहाँ पे ऑफिशियल बेसिस पे आप बोल सकते हैं कि इनका स्टैब्लिशमेंट हुआ और यहाँ पे कहीं ना कहीं येल्तसिन जो है उनके समर्थकों ने सोवियत संघ को भंग करने का निर्णय ले लिया था और कहा कि सोवियत संघ नहीं रहेगा और सोवियत संघ के अंदर जो कम्युनिस्ट पार्टी थी उसको भी हटा दिया जाएगा और इस तरीके से साम्यवादी व्यवस्था जो है पूंजीवादी व्यवस्था के अंदर तब्दील हो जाएगी और लोकतंत्र को अपनाया जाएगा। तो यहाँ पर आप बोल सकते हैं कि शुरुआती समय में यूएसएसआर का क्षेत्रफल आप देख सकते हैं इतना बड़ा था, लेकिन यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ बेलारूस और यूक्रेन और दोस्तों रशिया पूरी तरीके से एक बहुत बड़े डोमिनेंट के अंदर आते हैं। तो उन्होंने अपने आप को स्वतंत्र होने की मांग करी और साथ साथ में पंद्रह अलग स्टेट निकले, तो ये कॉमनवेल्थ इंडिपेंडेंट स्टेट बने। दोस्तों इस कॉमनवेल्थ इंडिपेंडेंट स्टेट का कहीं ना कहीं इंग्लैंड के कॉमनवेल्थ इंडिपेंडेंट स्टेट से कोई लेना देना नहीं है। यहाँ पे इसे आप रशियन कॉमनवेल्थ इंडिपेंडेंट स्टेट भी बोल सकते हैं। इसमें हुआ क्या, इसमें रशिया की गवर्नमेंट ने ये बोला कि ठीक है, अगर हम सारे के सारे नेशन जो हैं अगर यूएसएसआर से अलग होना चाहते हैं तो हम स्वतंत्र रहेंगे, यानी कि यूक्रेन और बेलारूस और उसके बाद ये जितनी भी कंट्रियाँ आपको दोस्तों दिख रही है, ये सारी की सारी कंट्रियाँ अलग बनी थी और अलग बनने के बाद उन्होंने कभी भी यूएसएसआर के अंदर पार्टिसिपेट करने की कोशिश नहीं करी। लेकिन फिर भी रशिया ने क्या करा, रशिया क्योंकि सबसे बड़े क्षेत्रफल में था इसलिए वो चार्टर्ड लेके आया। चार्टर्ड क्या लेके आया दोस्तों, CISS का चार्टर लेके आया। CIS पूरी तरीके से बताता है कि जितनी भी कंट्रियां जो रशिया से निकली है, यानी कि यूक्रेन और बेलारूस को छोड़कर जितनी भी इंडिपेंडेंट स्टेट निकली है उनके साथ हमें रिलेशन बनाए रखना होगा। शायद से हम एक साथ कभी नहीं आए, लेकिन हमें राइट्स के बारे में एक दूसरे से बात करनी चाहिए, फ्रीडम के बारे में बात करनी चाहिए, हमारी फॉरेन पॉलिसीज ठीक होनी चाहिए, हम डेवलपमेंट, ट्रांसपोर्ट और इकोनॉमिक स्पेस की बात कर सकते हैं, हम हेल्थ केयर और इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन की बात कर सकते हैं, हम सोशल इश्यूज़ की बात कर सकते हैं, इमिग्रेशन पॉलिसीज़ की बात कर सकते हैं, हम फाइटिंग ऑर्गेनाइजेशन की बात कर सकते हैं, हम डिफेंस पॉलिसीज़ की बात कर सकते हैं। तो इसीलिए क्या करा गया कि जब पूरी तरीके से यूएसएसआर का विघटन हो गया दोस्तों, तो यहाँ पे एक जनवरी 1993 के अंदर एक चार्टर लाया गया और सभी कंट्री ने ये कहा कि ठीक है, हम सारे के सारे कॉमनवेल्थ इंडिपेंडेंट स्टेट का हिस्सा बन जाएंगे। तो कॉमनवेल्थ इंडिपेंडेंट स्टेट दोस्तों वो रशिया का है, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, रशिया का कॉमनवेल्थ इंडिपेंडेंट स्टेट है। अगर आपकी टीचर्स आपको बताती हैं ये इंग्लैंड का है तो आप बहुत गलत तरीके से गुमराह हो रहे हैं, ये गलत है। ये रशिया का कॉमनवेल्थ इंडिपेंडेंट स्टेट है जिसमें जॉर्जिया जो है 1993 के अंदर आया था, लेकिन फिर वो 2007 के अंदर, 2009 के अंदर पूरी तरीके से निकल गया था, उसने विड्रॉ कर लिया। अब यहाँ पे कॉमनवेल्थ इंडिपेंडेंट स्टेट का हिस्सा वो नहीं है, यानी कि वो रशिया का मेंबर नहीं है। तो रशिया का मेंबर होने का उसको फ़ायदा ये होगा कॉमनवेल्थ इंडिपेंडेंट स्टेट से कि ये सारी की सारी कंट्रियां जितनी भी है उन सबको ये सारी रशिया जो है उनके साथ चीज़ें शेयर करेगा और वो उनको भी शेयर करना पड़ेगा। तो ये कॉमनवेल्थ इंडिपेंडेंट स्टेट की कहानी थी दोस्तों। अब यहाँ पे क्या हुआ कि रशिया जब पूरी तरीके, अब यहाँ पे क्योंकि यूक्रेन, अब क्योंकि यूएसएसआर पूरी तरीके से ख़त्म हो गया था, इसीलिए रशिया जो है उनका उत्तराधिकारी बना और रशिया ने पूरी तरीके से ओवरटेक ले लिया। रशिया को ये कहा गया कि जो भी जिम्मेदारी यूक्रेन, जो भी जिम्मेदारी यूएसएसआर की थी अब वो कहीं ना कहीं रूस को अपनानी पड़ेगी, इसलिए रूस ने अमेरिका के साथ हाथ मिलाया और उसके बाद परमाणु निशस्त्रीकरण की बात करी गई और उसके बाद हम बोल सकते हैं कि यूएनओ का मेंबर इसे ही बनाया गया, क्योंकि पहले यूएसएसआर महाशक्ति थी, अब यूएसएसआर रह नहीं गया, अब रशिया हो गया, तो इसलिए रशिया जो है वो महाशक्ति बनेगी यूएनओ की। तो दोस्तों इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि अब यूएसएसआर के बाद जब रशिया आता है और यूएनओ का मेंबर बन जाता है तो कहीं ना कहीं वो इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है।
तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि रशिया का विघटन क्यों हुआ, क्योंकि रशिया ने शुरुआती समय पे लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड लो कर दिया था, क्योंकि यहाँ पे वो आर्म्स रेस कर रहा था, वो पूरी तरीके से यूएसएसआर जो है यूएसए को हराना चाहता था, इसलिए अपनी संपत्ति का मोस्टली हिस्सा वो गन्स बनाने में, मिसाइल बनाने में लगा देता था और वो बताने की कोशिश करता था कि वो पश्चिम में आर्थिक प्रगति की ओर है। तो ये गलत पॉइंट ऑफ व्यू था। दूसरा, वो जनता के प्रति अकाउंटेबल नहीं थे, यानी कि वो अनअकाउंटेबल थे, वो अपनी शासन व्यवस्था का बेहिसाब गलत तरीके से इस्तेमाल करते थे, यानी कि पूंजी को कहीं पे भी लगा देना, जनता के प्रति जिम्मेदारी नहीं होना था। नौकरशाही इसके अंदर बहुत ज़्यादा थी, जिसमें अधिकार जो है सिर्फ और सिर्फ एक ही अथॉरिटी के पास रहता था और सभी लोगों को वो बातें माननी पड़ती थी। मिखाइल गोर्बाचेव ने सुधार लाने की कोशिश करी थी, लेकिन कहीं ना कहीं मिखाइल गोर्बाचेव के सुधार कामयाब नहीं रहे, लोगों को वो आनंद तक लेके नहीं जा पाए। तो इस वजह से तत्कालिक कारण लोगों के अंदर देश प्रेम जागा और लोग समझ गए थे कि यहाँ पर कहीं ना कहीं जो गणराज्य हैं, जो जो कहीं ना कहीं यूएसएसआर के साथ बैठे हुए हैं, वो उन उनको सही तरीके से सोवरेन नहीं कर पा रहा और सभी को इनसिक्योरिटी हो रही थी। So that is why Boris Yeltsin के नेतृत्व में यूएसएसआर के अंदर मैं बोल सकता हूँ कि बाल्टिक रिपब्लिक के नेशंस, रशिया है, यूक्रेन है, जॉर्जिया है, ऐसी कंट्री ने तुरंत अपने आप को बोल दिया कि वो उनसे अलग होना चाहती है। तो इससे कॉमनवेल्थ इंडिपेंडेंट स्टेट बने थे और उसके बाद जॉर्जिया, ये सारा इतिहास हमने सेकंड पार्ट में पहले ही बता दिया है, तो आप उसे ज़रूर देखिएगा। इस तरीके से ये सारे के सारे पार्ट जो हैं वो अलग हुए, पंद्रह कॉमनवेल्थ स्टेट अलग निकले और वो स्वतंत्र हुए। तो इस तरीके से पूरी तरीके से यूएसएसआर ख़त्म हुआ। और यूएसएसआर के ख़त्म होने के बाद जब विघटन हो गया, रशिया एक अलग कंट्री बन गई, तो विघटन के परिणाम क्या हुए? क्योंकि 1945 से कोल्ड वॉर चल रहा था और दो विचारधाराएं अलग थी, यानी कि कैपिटलिज्म और कम्युनिज्म। यहाँ पे दो विचारधाराओं में हम बोल सकते हैं कि एक विचारधारा हार गई, इसलिए शीत युद्ध की समाप्ति हो गई। शीत युद्ध पूरी तरीके से ख़त्म हो गया दोस्तों, और दुनिया के अंदर सिर्फ एक ही महाशक्ति बची थी, उसे अमेरिका बोलते हैं, और नए देशों का उदय हुआ, जैसे कॉमनवेल्थ इंडिपेंडेंट स्टेट्स थे जो सीआईएस थे, वो उन देशों का उदय हुआ और यहाँ पे एक ही महाशक्ति बची, वो अमेरिका थी। इसके बारे में, अमेरिका के बारे में आप थर्ड चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे कि कैसे अमेरिका ने अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करा और इंटरनेशनल लेवल पे अपनी पॉलिसीज़ को दिखाने की कोशिश करी। अच्छा, अब यहाँ पे क्योंकि साम्यवादी व्यवस्था जो थी दोस्तों उसे पूंजीवादी व्यवस्था की ओर लेके जाना था, इसी वजह से रशिया है और मध्य एशिया की जो सी I S की कंट्रियाँ है और पूर्वी यूरोप की जितनी भी कंट्रियाँ हैं दोस्तों, उन्होंने एक मॉडल अपनाया। उन्होंने कहा कि इन्हें ट्रांजिशन करने का एक मॉडल है, यानी कि विश्व बैंक और आईएमएफ हमारी मदद करेगा, जिससे जितनी भी कंट्रियाँ, चाहे वो रशिया हो, चाहे वो मध्य एशिया हो, चाहे वो पूर्वी यूरोप हो, इन कंट्रियों को पैसे की ज़रूरत पड़ेगी साम्यवादी से पूंजीवादी ओर के जाने के लिए। तो इसमें कहीं ना कहीं आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक जो है हमारी मदद करेगा और इसे ही शोक थेरेपी के नाम से जाना गया। शोक थेरेपी का लोकल मतलब दोस्तों आघात पहुंचाकर उपचार करना ही था, मतलब जो लोग 1945 से साम्यवादी विचारधारा को मानते थे, अब उन लोगों को अब पूंजीवादी विचारधारा अपनानी पड़ेगी, यानी कि पूंजीवादी विचारधारा मतलब कैपिटलिस्ट आइडियोलॉजी अपनानी पड़ेगी। और यानी कि अमेरिका जो था वो पूरी तरीके से अपनी आइडियोलॉजी को बनाने में कामयाब हो रहा था। अब शोक थेरेपी की कुछ विशेषताएं भी थी, जैसे सारा का सारा सिस्टम कैपिटल की तरफ आ गया था। अब जो कैपिटल की तरफ आ रहा है तो उन्हें फ्री ट्रेड करना पड़ेगा दूसरी कंट्री से। और सोवियत ब्लॉक जो है, जिन्होंने पहले जिन कंट्रियों के साथ अलायंस करा हुआ था, जो यूएसएसआर की आइडियोलॉजी को मानते थे पर यूएसए की आइडियोलॉजी को नहीं मानते थे, उनसे उनका व्यापार कम हुआ। ये तो नेगेटिव इफेक्ट देखने को मिलता ही मिलता है। और दूसरी विशेषता दोस्तों ये बोल सकते हैं कि पश्चिम का जितना भी व्यापार था वो सारा का सारा यूएसएसआर की कंट्री में आना चालू हो गया था। नेगेटिव इम्पैक्ट दोस्तों इसके ये थे कि पूरी तरीके से स्टेट कंट्रोल जितनी भी इंडस्ट्रीज़ थी वो सारी तरीके से प्राइवेट हो गई थी, इसीलिए पूरी तरीके से कोलैप्स्ड हो गई, ध्वस्त हो गई। हाई इन्फ्लेशन आ गया, उनके खुद के पैसे की वैल्यू गिरने लग गई थी, इसी वजह से गरीबी आ गई। देश के अंदर जो उनका खुद का जमा पैसा था उसकी कोई वैल्यू बची नहीं, यानी कि रूबल में गिरावट आ गया। माफिया किस्म के लोगों का ग्रोथ होने लग गया और यहाँ पे डिक्टेटरशिप भी बढ़ गई थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इकोनॉमिक इनइक्वालिटी हो गई, लोगों की जो लिविंग स्टैंडर्ड था वो बहुत कमज़ोर हो गया, देश के अंदर गृह युद्ध जैसा माहौल हो गया था। सो दैट इज़ वाई यूएसएसआर का विघटन होना ज़रूरी था। अब यूएसएसआर विघटन होने के बाद रशिया बना, लेकिन हमें ये समझना है कि यूएसएसआर से हमारा रिलेशन कैसा था, क्योंकि आपको पता होगा कि यूएसएसआर दोस्तों यूएसएसआर के अंदर एरोप्लेन बनाने से लेके जहाज़ के हर पार्ट बनते हैं। So that is why economic base पे हमारा रिलेशन उनसे यूएसएसआर से ऐसा था कि उन्होंने टेक्नोलॉजी और इकोनॉमिक बेसिस पे हमारे सेक्टर में मदद करी, चाहे वो भिलाई हो, चाहे वो दुर्गापुर हो, चाहे वो राउरकेला हो, है ना, चाहे वो टाटा इंडस्ट्रीज़ हो, ऐसी जितनी भी इंडस्ट्रीज़ हमारी कंट्री के अंदर थी उन्होंने हमारी इन कंट्रीज़ को ग्रोथ करने में हमारी मदद करी। इवन हमें फंडिंग देने की भी कोशिश करी जिससे पब्लिक डोमेन में हमारी जो इंडस्ट्रीज़ है वो ग्रोथ हो सके। ये यूएसएसआर के साथ हमारे इकोनॉमिक रिलेशन थे। पॉलिटिकल रिलेशन की बात करें तो उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी वन के अंदर जब हमारा पाकिस्तान से युद्ध हुआ था तो उस समय पे हमारी बातों को स्टैंड करने के लिए यूएनओ के अंदर कहीं ना कहीं यूएसएसआर कंट्री थी जिन्होंने हमारी बातों के समर्थन में स्टैंड लिया और कश्मीर मुद्दे को उठाया। यानी कि क्योंकि बांग्लादेश जो वॉर था उससे पाकिस्तान किलस चुका था और उसकी वजह से वो कश्मीर के अंदर घुसपैठ करते रहते थे और घुसपैठियों की वजह से यूएनओ ने इसके लिए स्ट्रिक्ट एक्शन लेने की कोशिश करी। सो दैट इज़ वाई इस मुद्दे को उठाने के लिए कहीं ना कहीं यूएसएसआर हमारे साथ था। मिलिट्री की बात कर ले तो दोस्तों हमारे जो मिलिट्री हार्डवेयर्स होते हैं, टेक्नोलॉजी होते हैं, जहाज़ होते हैं, इक्विपमेंट होते हैं, वेपन्स होते हैं, वो सब दोस्तों हमें यूएसएसआर जो है देने की कोशिश करता है। दूसरा, फिल्मों के बेस पे कल्चर के बेस पे भी हम लोगों ने एक दूसरे से अपनी संस्कृति साझा करी है, यानी कि शेयर करी है। यहाँ पे राज कपूर है, अमिताभ बच्चन है, उन्होंने अपनी फिल्मों को रशिया के अंदर शूट करा, अपने गाने गाए और इसकी वजह से वो इंटरनेशनल लेवल पे दूसरी कंट्रियों के अंदर बहुत फेमस है और इससे हमारा कल्चर एक्सचेंज होता है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें कि कम्युनिस्ट से हमारा रिलेशन कैसा था, तो कम्युनिस्ट से दोस्तों हमारा रिलेशन बहुत अच्छा था, लेकिन जब यूएसएसआर से कहीं ना कहीं रूस में तब्दील हुआ तो उससे हमें अपने रिलेशन और मजबूत बनाने पड़े। सो that is why हमने रशिया से भी अपने रिलेशन और अच्छे करे। तो रशिया से दोस्तों हमने आ, क्या कहते हैं सपोर्ट लिया, कलेक्टिव सिक्योरिटी का सपोर्ट लिया, हमने greater space for the regionalism का यानी कि क्षेत्रवाद को लेके हमने स्टेप लिया। हमने कहा कि हमें इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट जो भी होते हैं उसको साथ में मिलकर सॉल्व करना चाहिए, चाहे वो चाइना बॉर्डर की बात हो, चाहे वो पाकिस्तान बॉर्डर की बात हो। उसके लिए दूसरा हमारी देशों की खुद की इंडिपेंडेंट स्टेट पॉलिसी जो है, फॉरेन पॉलिसीज़ वो होगी। और उसके बाद हम जो भी फैसले लेंगे बड़े लेवल पर यूएनओ के अकॉर्डिंग ही लेंगे। तो ये कहीं ना कहीं सपोर्ट मिला हमें रशिया से। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि रशिया से हमारा रिलेशन एट प्रेजेंट टाइम बहुत अच्छा है। क्यों? क्योंकि रशिया ने हमारे कश्मीर मुद्दे में मदद करी, रशिया ने हमें इमरजेंसी जो एनर्जी सप्लाई है वो दी, हमारे रशिया ने हमारे साथ इंफॉर्मेशन शेयर करी, इंटरनेशनल टेररिज्म के साथ हम रशिया के साथ खड़े हुए हैं, सेंट्रल एशिया के अंदर जितने भी रिलेशनशिप कंट्री है जिनके साथ हमारे साथ रिलेशन ख़राब है उसके साथ हमारा रिलेशन अच्छा करा गया रशिया के थ्रू, जैसे कि चाइना। उसके बाद पाकिस्तान पे भी ये कहीं ना कहीं हमारे ही पक्ष में बात करता रहता है। रशिया के लिए हम महत्वपूर्ण दोस्तों इसलिए हैं, या रशिया को हमें बेनिफिट इसलिए क्योंकि रशिया हमारे तेल संकट के दौरान हमारी मदद करता है और तेल जो बहुत ज़रूरी है किसी कंट्री के लिए वो हमें ये देने की कोशिश करता है। अब रशिया जो है उसे हमसे भी लाभ है दोस्तों, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ एकमात्र कंट्री हम ही हैं जो रशिया से विश्व में दूसरे नंबर पे सबसे बड़ा बाज़ार है हथियारों का जो हम इनसे ख़रीदते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है किसी कंट्री के लिए कि उनकी इकोनॉमिक ग्रोथ हम कर रहे हैं, क्योंकि हम उनसे वेपन जो है जैसे राफेल है, अगर आपको ध्यान हो तो हमने वो इनसे ख़रीदा है। इससे रशिया को बहुत फ़ायदा हुआ है, उनकी जीडीपी ग्रोथ हुई है। दूसरा, तेल के, कच्चे तेल के लिए दोस्तों हम भारत जो है बहुत महत्वपूर्ण है रशिया के लिए, क्योंकि हम तेल भी इनसे ख़रीदते हैं, क्योंकि आपको पता है कि हमारा जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो भी कहीं ना कहीं ठीक ठाक ही है, तो इससे रशिया को भी फ़ायदा होता है। सो, दोस्तों देखा आपने सेकंड चैप्टर के अंदर कैसे इंडिया का रिलेशन रशिया के साथ था। So that is why chapter हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, कैसे यूएसएसआर से रशिया बना और रशिया से हमारा रिलेशन बिल्डअप हुआ। सो, दोस्तों इतना ही है इस चैप्टर के अंदर, मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में जो बताएगा आपको कि कैसे अमेरिका ने अपने पंख फैलाए और इंटरनेशनल लेवल पे सबसे वो आगे निकल गया। So this is it in this chapter.
तो लास्ट में दोस्तों, अगर आप वीडियो को देख रहे हैं और Epaathshaala चैनल के आप सब्सक्राइबर हैं या नए सब्सक्राइबर हैं तो Epaathshaala की टीम से आप सभी को यही रिक्वेस्ट है कि आप इन सभी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कोशिश करें कि आप दूसरों को शेयर करवाने के लिए बोलें, क्योंकि आप जितना वीडियो को शेयर करेंगे उतना ही हम और लोगों की मदद कर पाएंगे, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया जब ही बढ़ेगा इंडिया। तो वीडियो के लास्ट में वीडियो को एंड तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।